नमस्कार यूट्यूब चैनल एन इन्यूर्स डबल टू में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे स्प्लिट और टू पीस पैटरन के बारे में तो जैसे नाम से पता जलता है टू पीस पैटरन मतलब कि दो पार्ट में ये पैटरन बना होता है कह सकते हैं कि दो पार्ट को जोड़ कर इस पैटरन को बनाया जाता है इस पैटरन की जुरूर्थ हमें तब पढ़ती है जब हमारी requirement होती है high depth casting और हमें moderate quantities में casting को बनाना होता है और कई बार क्या होता है कि जो casting का design है वो complex होता है या कह सकते हैं कि intricate होता है तो ऐसी स्थिती में mold को बनाने में problem आती है और pattern को आसानी से withdraw नहीं कर सकते mold से तो कह सकते हैं कि intricate shape की casting और pattern को आसानी से withdraw करने के लिए pattern को दो पार्ट में बनाया जाता है जिसे हम two piece pattern या split pattern कहते हैं जैसे उधार्ण के लिए अगर हम देखें यह एक dumble है जिसे हमें cast करना है और उसके बाद जो इसका जो pattern हमें बनाना होगा वो दो पार्ट में बना होगा जैसा इस diagram में नजर आ रहा है उपर वाला जो पार्ट है वो है हमें हम उसको cope half कहते हैं नीचे वाले पार्ट को हम drag half कहते हैं इसको cope half इसलिए कहते हैं क्योंकि इसे molding box के उपरी पार्ट cope में इसको रखते हैं और नीचे वाले पार्ट को हम molding box के drag part में रखते हैं दोनो pattern के parts की alignment करने के लिए cope पर double pin की arrangement की जाती है और इन double pins की proper alignment हो जाए इसके लिए drag part पर हमें जो drag half होता है pattern का उसमें holes को provide किया जाता है तो इस प्रकार से दोनों की proper alignment करने के लिए double pin की arrangement की जाती है और split pattern के दोनों parts की alignment parting line पर की जाती है double pin की मदद से pattern की जो parting line या parting surface है वही mold की parting line या parting surface को बनाते है अब बात करते हैं कि अगर यह diagram से में clear होगा यहां कुछ points हमने mention की है कि entry shape के लिए use करते हैं, intricate casting के लिए use करते हैं, upper part of pattern cope में होता है lower part of pattern drag में होता है और double pins हमारे alignment के लिए प्रयोग होती है इसकी applications क्या क्या है, कि split और two piece pattern का प्रयोग किसलिए करते हैं, कहां पर करते हैं जैसे आप इस diagram में देखें, water stop coke को बनाने के लिए use करते हैं, steam valve को बनाने के लिए करते हैं, tap को बनाने के लिए करते हैं, AK-47 जो rifle है, उसका ये जो stock part है, इसको बनाने के लिए भी हम two piece pattern का प्रयोग करते हैं, इसके लावा और भी इसके बहुत सारी applications हैं, तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको like कर सकते हैं, share कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ, students के साथ, और N Universe 2 को subscribe करना ना भूलें, जल्दी हाजर होते हैं एक नए पार्ट के साथ, एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे,